इंडियम में आपको ऐसा कोई कोना नी मिलेगा जहां पर आलू भुजिया को खाया नहीं जाता और दिखातों आपको इसको फैक्ट्री लेवल पर कैसे त्यार के जाता है परिमिक्स बना रहा है तो सबसे बेले इसमें बॉटर ढला जा रहा है सर मशीन आपकों सी बनेगा कूण तोड़ा इसको फानी में घुमाएंगे या मट यह कोच्छे से मिंच कर लिया जाएगा मिच्छ क्मिक्स अब इसमें हम अपना प्रीमिक्स गाल रहे हैं चूह हमारा credm i cape to तियार करने का हमारा है एस बनाई है कि एसे से हमने सिक्राइस में काम करना है दो रेडियों ने में मेरा लगता है तीन से चार मिनट कि युफ जाब हो तियार जब लिए अब यह हमारा पूरा बनके त्यार हो गया है अब अब इसको एक बकट में लेए ये लड़के ने चेक कर लिया है कि ये दो तैयार हो चुका है है दो हमारा त्यार है ये दो को निकाल है तो आटको निकाला है आप एक ऐक करके देख सोते हैं अब है हाईजटीनिक तठीक है से हमारी आप कुझिय रेडी की जारी है हमारी जो अलो पूलो पूली है ना वह उमारे पास आ गिया है इसको देखो नहीं गॉल गुम रहा है हमारा करसर है तो जब प्रायर से हमारी भूजिया निकलती है तो वो एक अन इवन सेप में होती है उसको प्रोपर सेप देने के लिए हमने इसमें एक करसर लगाया हुआ है यह घूमता है बूजिया को जो साइज हमें चाहिए उस साइज में कनवर्ट कर देता है यह मसीन लगई है अब यह से भूजिया के साथ इसको विक्स किया जा रहा है यह देखो नीचे वाइब रिटर लगावाया वाइब इसको स्कार फीडर बोलते हैं यह पूरा वाइब्रेस करके ना टंबलर में मसालयों को भिखेर के एपलिकेशन कराता है तो सर पूरा प्लांट आटमेटिक है यह इतना बड़ा है यहां पर अच्छे सिसकी मिक्सिंग की जा रही है यह जाली लगी है जैसे कोई हमारा फाइंस बगारा हलका माइनर वह आते हैं प्रोड़क्ट अपने माइनर जो चूरा टाइप होता है उसको यह निकाल देती है बार अगो उसको हम पिसकार कर देते हैं त अबिक फ़ते हैं यह सब सबता है और लिचया पर काम है सकली वेट करने का यह क है और स्पीड में गकर मैं पर मिनट यह वेट कर रही है तो रही है यहांु है आपको आलू भूज यह दिख जाएगी है इससे ना हमारी पूरी स्क्रीप निकल के आती है ताकि फीजिकल कोई डैमेज ना हो मसीन इस पैकेट को इसको हम बहुत एच्छे से एंडल करते हैं हमारा काटन पुरा कंप्लीट हो गया फिर इस पे टेपिंग की जाती है देखो हम अपनी अब टेप लगाने के बाद यह वेट करेंगे काटन का अब काटन हमारा कनवीर पे जा लगया देखो और यह हमारा डिस्पैच लोकेशन पे वहाँ पे जा लगया लूग